हेलो गाइस, तो इस weekly current affairs वाले वीडियो में जुलाई मंथ के पहले वाले हफ्ते का ये हमारा पहला वाला पार्ट होगा। शुरुआत हो गई है जुलाई की। इस पार्ट में लगभग 35 क्वेश्चन के आसपास हम कवर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। और आप में से अगर इस वीडियो को कोई फर्स्ट टाइम देख रहा है तो आपको बता दूं, इन सभी क्वेश्चंस का क्विज आप लगा लीजिएगा ताकि आपकी अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए। मेरी तरफ से तो मैं करवा ही दूंगा, आपकी तरफ से प्रैक्टिस आपको करनी पड़ेगी। और वहां पे अब आपको आपकी रैंक भी देखने को मिलेगी दूसरे स्टूडेंट्स के साथ में, जिससे आप एनालिसिस कर पाओगे कि आप कहाँ पे स्टैंड करते हो। क्विज का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो हमारा पहला प्रश्न है कि इरडाई के द्वारा नामित कोविड 19 स्वास्थ्य पॉलिसी का नाम क्या रखा गया है? तो आंसर होगा कोरोना कवच। तो अभी इरडाई ने जो इंश्योरेंस कंपनीज होती है उनसे कहा है कि 10 जुलाई तक आप कम अवधि वाली यानी कि शॉर्ट टाइम पीरियड वाली कोरोना बीमा पॉलिसी लेकर के आइए, जिन्हें कोरोना कवच पॉलिसी नाम दिया जाएगा। इससे ग्राहकों को काफी फायदा होगा। और ये जो कोरोना कवच पॉलिसी होगी ये पचास हजार रुपए से लेकर पांच लाख रुपए तक की हो सकती है। और इसका जो टाइम पीरियड रखा जाएगा वो इस तरह से रखा जाएगा जैसे कि साढ़े तीन महीने के लिए होगी, साढ़े छह महीने के लिए होगी या फिर साढ़े नौ महीने के लिए होगी, शॉर्ट टाइम के लिए। अच्छा ध्यान रखना, ये जो हमारी पॉलिसी का नाम है क्या रखा, कोरोना कवच। इसी तरह से आपको याद होगा भारत सरकार ने भी कोरोना कवच नाम से एक मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया था, जिसके थ्रू ये पता लगाया जा सके कि आपके आसपास कोई कोरोना का मरीज तो नहीं है। तो वो भी कोरोना कवच एप्लीकेशन थी। और यहाँ पे इस बीमा पॉलिसी का नाम भी रखा गया कोरोना कवच। एक कोरोना वॉच भी पड़ा था हमने, कर्नाटक सरकार ने इसको लॉन्च किया था संक्रमित व्यक्तियों की मूवमेंट को ट्रैक करने के लिए। और एक और था इसी तरह से आयुष कवच ऐप, आयुष कवच कोविड एप्लीकेशन। चलो आपके लिए प्रश्न बन जाता है ये वाला, बताओ आप आयुष कवच कोविड एप्लीकेशन को किस राज्य सरकार ने लॉन्च किया था? बाकी हेल्प मी मोबाइल एप्लीकेशन ये हरियाणा गवर्नमेंट ने लॉन्च किया, और मी बडी मोबाइल एप्लीकेशन इसको अरुणाचल प्रदेश ने। बाकी इरडाई की बात कर लें, इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी insurance regulatory and development authority of India. इसका हेडक्वार्टर याद रखना हैदराबाद में है। और इसके चेयरमैन कौन है? सुभाष चंद्र खूटिया। फिर एक किस राज्य ने दुनिया का सबसे बड़ा प्लाज्मा थेरेपी टेस्टिंग कार्यक्रम जिसका नाम रखा है प्लेटिना, प्लेटिना प्रोजेक्ट, इसको शुरू किया है? तो आंसर होगा महाराष्ट्र सरकार ने। तो इसका नाम सिंपल सा याद रखना, क्या नाम है? प्लेटिना प्रोजेक्ट इसको नाम दिया है। मतलब प्लाज्मा थेरेपी की टेस्टिंग के लिए इस प्रोग्राम को शुरू किया है, इस प्रोजेक्ट को शुरू किया है महाराष्ट्र की सरकार ने। प्लाज्मा थेरेपी तो आप लोग समझते हैं ना, मैं कई बार आपको बता चुका हूं। जैसे कोई कोरोना से पीड़ित व्यक्ति है, वो ठीक हो जाता है तो उसका हम प्लाज्मा निकाल लेते हैं और उस प्लाज्मा को किसी दूसरे कोरोना पीड़ित व्यक्ति में डाल देते हैं। प्लाज्मा है क्या बेसिकली? तो ये हमारे ब्लड का, हमारे रक्त का वो भाग है जिसमें कोरोना वायरस के एंटीबॉडीज होते हैं जो संक्रमण से लड़ते हैं और गंभीर रूप से बीमार रोगियों को भी ठीक करने में मदद करते हैं। प्लाज्मा से रिलेटेड और भी मैंने आपको क्वेश्चन बताए थे, एक बार रिकॉल कराऊं मैं आपको। तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट तो दिल्ली में देश का पहला प्लाज्मा बैंक बना है, ये आप याद रखना, ये एग्जाम में आ सकता है। उसके अलावा सबसे पहले कौन सा राज्य था जहां पे प्लाज्मा थेरेपी की शुरुआत हुई थी? तो केरल राज्य। और पहला सरकारी अस्पताल कौन सा है जहां पे प्लाज्मा थेरेपी की शुरुआत हुई? तो किंग जॉर्ज यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल उसका नाम है और वो है उत्तर प्रदेश में। और प्लाज्मा थेरेपी से सही होने वाला पहला व्यक्ति वो कहाँ से है? वो है कर्नाटक से। फिर एक किसे सांख्यिकी में उनके योगदान के लिए आजीवन उपलब्धि पुरस्कार से सम्मानित किया गया, या आप यूं भी कह सकते हो पहले पीसी महालनोबिस पुरस्कार से सम्मानित किया गया। तो आंसर होगा सी रंगराजन। कौन है ये सी रंगराजन? आरबीआई के पूर्व गवर्नर हैं और इन्हीं को सांख्यिकी यानी कि स्टैटिस्टिक में उनके योगदान के लिए लाइफ टाइम अचीवमेंट के पहले प्रोफेसर पीसी महालनोबिस अवार्ड से सम्मानित किया गया। ये सी रंगराजन ये राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। अच्छा, अभी नेशनल स्टैटिस्टिक डे हमने कब मनाया था? राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस 29 जून को मनाया था। और ये सी रंगराजन हमने कहा आरबीआई के पूर्व गवर्नर हैं, तो आरबीआई के वर्तमान में गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास हैं, 25वें नंबर के हैं। अच्छा, एक और नाम याद रखो, आरबीआई के पूर्व गवर्नर थे उर्जित पटेल का, ये भी नाम न्यूज में था क्योंकि ये national institute of public finance and policy के अध्यक्ष बने हैं। बाकी विनी महाजन पंजाब की पहली महिला मुख्य सचिव बनी है और T S Tirumurti United Nation में भारत के स्थायी प्रतिनिधि बने हैं। अच्छा, इसी से रिलेटेड एक और प्रश्न मैं आपको आगे बताऊंगा जिसमें हम पढ़ेंगे जेनेवा में स्थित यूनाइटेड नेशन में भारत के स्थायी प्रतिनिधि कौन बने हैं, उसको मैं आगे आपको डिटेल में बताऊंगा। इंद्रमणि उनका नाम है, नाम तो याद रख लो अभी से ही। अच्छा, मैंने अभी इसमें आपको कहा था नेशनल स्टैटिस्टिक डे 29 जून को मनाते हैं। साथ में याद रखो वर्ल्ड स्टैटिस्टिक डे कब मनाते हैं? वो 20 अक्टूबर को मनाते हैं, लेकिन हर साल नहीं, हर पांच साल में एक बार। पहले 2010 में मनाया, फिर 2015 में, अब 2020 में मनाएंगे। कब? 20 अक्टूबर को। फिर अभी किसने नाडा की पहली एप्लीकेशन को लॉन्च किया है? तो आंसर होगा किरण रिजिजू ने। ये हमारे युवा मामले और खेल मंत्री हैं किरण रिजिजू, और इन्होंने ही भारत की राष्ट्रीय डोपिंग एजेंसी की पहली मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया है। और इस एप्लीकेशन का नाम क्या है? इसका नाम है नाडा इंडिया एप्लीकेशन। और इस एप्लीकेशन को लॉन्च करने का उद्देश्य क्या है? जो एथलीट्स होते हैं उनको इस बात की जानकारी मिल सके कि कौन सी दवाएं प्रतिबंधित है, कौन से पदार्थ प्रतिबंधित है, उनका सेवन हमको नहीं करना है। कई बार क्या होते हैं, एथलीट्स गलती से या जानबूझ करके भी ऐसी ऐसी दवाइयों का यूज कर लेते हैं, इस्तेमाल कर लेते हैं जो कि खेल में प्रतिबंधित होती है। फिर बाद में वो कहते हैं कि हमें तो पता ही नहीं था, ऐसा कुछ है, ऐसा कुछ है। तो अब ये एप्लीकेशन लॉन्च कर दिया गया जिससे सारी जानकारी उनको मिल जाएगी। अब वो ये नहीं बहाना मार सकेंगे या नहीं कह सकेंगे कि हमें पता नहीं था ये प्रतिबंधित है या नहीं है, क्योंकि हम बहुत सी बार पढ़ते हैं ना कि इनको चार साल के लिए बैन कर दिया, दो साल के लिए बैन कर दिया, कारण बताया जाता है कि प्रतिबंधित दवाइयों का, एस्टेरॉइड्स का इन्होंने सेवन किया है, वही है। नाडा की बात कर लेते हैं तो नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी स्थापना 2005 में हुई थी और इसके सीईओ का नाम है नवीन अग्रवाल। इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में मिलेगा और, और इसके ब्रांड एम्बेसडर है सुनील शेट्टी। एक वाडा भी होता है जो वर्ल्ड लेवल पे काम करती है, वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी, जिसका हेडक्वार्टर आप याद रख लो मॉन्ट्रियल कनाडा में है। फिर अभी नई सदी में क्रिकेट के सबसे वैल्यूएबल टेस्ट प्लेयर्स की लिस्ट जारी की गई है। आपको बताना है उसमें टॉप पर कौन है, तो उसमें टॉप पर है मुथैया मुरलीधरन, श्रीलंका के पूर्व खिलाड़ी है ये। अच्छा, ये लिस्ट जारी किसने की है? तो क्रिकेट की प्रतिष्ठित पत्रिका मैगजीन है विजडन, उसी ने ही अभी most valuable test players of twenty first century की ये लिस्ट जारी की है, जिसमें टॉप पर है श्रीलंका के पूर्व खिलाड़ी मुथैया मुरलीधरन। सेकंड नंबर पे है रविंद्र जडेजा। और भारत में अगर पर्टिकुलर बात करेंगे तो रविंद्र जडेजा ऑटोमेटिकली टॉप हो जाएंगे। अच्छा, टेस्ट प्लेयर्स की लिस्ट में तो मुरली मुथैया मुरलीधरन टॉप पर है। इसके अलावा वनडे प्लेयर्स की बात करेंगे तो उसमें इंग्लैंड के एंड्रयू फ्लिंटॉफ टॉप पर है और टी ट्वेंटी में बात करेंगे तो अफगानिस्तान के जो कैप्टन है राशिद खान वो टॉप पर है। अच्छा, इसी तरह की एक लिस्ट पिछले महीने जून में हमने पढ़ा था कि विजडन इंडिया ने एक पोल कंडक्ट करवाया था जिसमें राहुल द्रविड़ को अब तक का सबसे महान भारतीय टेस्ट बैट्समैन माना गया था, तो वो भी आप ध्यान रखना। फिर है किस राज्य सरकार ने हमारा घर हमारा विद्यालय योजना की शुरुआत की है, तो आंसर होगा मध्य प्रदेश की सरकार ने। अभी आपको पता है कोरोना के कारण जो भी स्कूल्स वगैरह हैं सारे बंद हैं, बच्चे सारे घर पर बैठे हुए हैं, तो उन घर पर बैठे हुए बच्चों को घर पर ही स्कूल जैसा एनवायरनमेंट प्रोवाइड कराने के लिए ये योजना शुरू की गई है। इसमें क्या होगा, जैसे सुबह दस बजे जो घर के मेंबर होते हैं थाली या घंटी बजाएंगे, मतलब स्कूल का टाइम शुरू हो गया। दिन में एक बजे फिर से वो घंटी या थाली बजाएंगे, मतलब स्कूल बंद हो चुका है, छुट्टी हो गई है। और बच्चों को उनके परिवार के मेंबर्स की हेल्प से उनको पढ़ाई करवाई जाएगी। ये योजना मुख्य रूप से क्लास वन से क्लास एट्थ तक के बच्चों के लिए है। पूरा टाइम टेबल या शेड्यूल सरकार प्रोवाइड करेगी फैमिलीज को कि इस तरह से आपको पढ़ाना है। मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल और याद रखना भारत का पहला ई वेस्ट क्लिनिक आपका भोपाल में ही खुला है। मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान और गवर्नर हैं लालजी दास टंडन। अच्छा, वैसे तो यहाँ के गवर्नर लालजी दास टंडन हैं, लेकिन अभी हमने पढ़ा था जो मध्य प्रदेश के गवर्नर का अतिरिक्त प्रभार है वो आनंदीबेन पटेल को दे दिया गया है, क्योंकि लालजी दास टंडन की तबीयत खराब है, उनका इलाज चल रहा है। तो अतिरिक्त प्रभार यानी कि एडिशनल चार्जेस है इनके पास, जब तक वो एब्सेंट है तब तक ये काम संभाल रही हैं। आनंदीबेन पटेल ये उत्तर प्रदेश के गवर्नर हैं। अभी मध्य प्रदेश सरकार ने श्रम सिद्धि अभियान भी शुरू किया था, बुखार क्लिनिक सेवा भी शुरू की थी, एक दीदी वाहन सेवा भी शुरू की थी, उसके अलावा रोजगार सेतु योजना भी शुरू की थी, एफआईआर आपके द्वार योजना, और यहाँ के पुलिसकर्मियों को कर्मवीर पदक से सम्मानित करेंगे ऐसी भी घोषणा की थी मध्य प्रदेश की सरकार ने। चरण पादुका पहल भी शुरू की थी। उसके अलावा मुख्यमंत्री जन कल्याण संबल योजना, थैंक्स मॉम वृक्षारोपण अभियान और एवरीबडी विल गेट एम्प्लॉयमेंट योजना भी शुरू की थी। एक कोविड नाइन्टीन योद्धा कल्याण योजना भी याद रखो, और एक जीवन अमृत योजना और जीवन शक्ति योजना ये भी मध्य प्रदेश सरकार ने शुरू की थी। और मिड डे मील राशन देने वाला पहला राज्य भी आपका बना था मध्य प्रदेश ही। बाकी बच्चों के लिए रेडियो स्कूल शुरू किए गए थे। उसके अलावा अभी मध्य प्रदेश ने ही निष्ठा विद्युत मित्र योजना भी शुरू की थी और मुख्यमंत्री शहरी पथ व्यवसायी उत्थान योजना, ये भी इम्पोर्टेंट है। और शिशु मृत्यु दर के मामले में मध्य प्रदेश ही टॉप पर है। तो ये सारे पॉइंट्स अभी मध्य प्रदेश से मैंने आपको रिवाइज करा दिए, इनको याद रखना।
फिर अभी स्विगी ने किस बैंक के साथ मिलकर के अपना पहला digital wallet Swiggy money launch किया है? तो आंसर होगा आईसीआईसीआई बैंक के साथ। तो फ़ूड डिलीवरी प्लेटफॉर्म है ये स्विगी और इसी ने अभी आईसीआईसीआई बैंक के साथ मिलकर के अपना पहला digital wallet Swiggy money launch किया है। तो इस वॉलेट के ज़रिए आप कस्टमर्स जो हैं वो एक क्लिक में भुगतान यानी कि पेमेंट कर सकेंगे। आईसीआईसीआई बैंक की बात कर लें तो इसका मतलब क्या हो गया? ICICI industrial credit and investment corporation of India. Headquarter Mumbai में है और इसके एमडी सीईओ कौन है? संदीप बख्शी। और इसका टैगलाइन है, कम से कम वो बैंक आप याद रखें, मैं आपको हज़ारों बार बोल चुका हूँ जो आपके न्यूज़ में है। तो टैगलाइन क्या है इसका? हम है ना ख्याल आपका। अभी आईसीआईसीआई बैंक किन कारणों से न्यूज़ में था, मैं आपको सारा रिवाइज कराता हूँ। एक तो इसने वॉइस बैंकिंग सर्विस शुरू की थी और वीडियो केवाईसी सेवा भी शुरू की थी। इसके अलावा इंस्टा फ्लेक्सी कैश नाम से ओवरड्राफ्ट सुविधा भी शुरू की थी और अभी फ़ोनपे के साथ यूपीआई मल्टी बैंक मॉडल के लिए भी इसने समझौता किया। बाकी स्विगी भी है न्यूज़ में, तो दो पॉइंट याद रख लो, इसका हेडक्वार्टर आपके कहाँ पर है? बेंगलुरु में है और इसके सीईओ का नाम है श्री हर्ष मजेटी। फिर है किस राज्य में एशिया का पहला कॉन्टिन्यूस गैल्वेनाइज्ड रेबार उत्पादन सुविधा केंद्र यानी कि फैसिलिटी सेंटर का उद्घाटन किया गया? तो आंसर होगा पंजाब में। अब ये रेबार मतलब मैंने आपको समझाया था, रेबार मतलब होता है शुद्ध सिंपल हिंदी में बोलेंगे तो सरिया, जिसका पूरा नाम होता है रेनफोर्समेंट बार। तो अभी हमारे जो स्टील, पेट्रोलियम और नेचुरल गैस मंत्री हैं धर्मेंद्र प्रधान, उन्होंने ही पंजाब के गोविंदगढ़ में एशिया का पहला कॉन्टिन्यूस रेबार प्रोडक्शन फैसिलिटी का उद्घाटन किया है। तो अब यहाँ पे कॉन्टिन्यूस गैल्वेनाइज्ड रेबार का प्रोडक्शन किया जाएगा और इससे भारत को आत्मनिर्भर बनाने में मदद मिलेगी। मतलब हम कम से कम चीजों को इंपोर्ट करेंगे, आयात करेंगे, क्योंकि सब कुछ हमारा यहीं पे बनने लगेगा। मेन मकसद इसका यही है। और ये जो रेबार बनेगा ना यहाँ पे, उसका जो ब्रांड नेम होगा वो ज्योति, ज्योति नाम लिखा हुआ होगा, उस ज्योति नाम से बिकेगा ये। अच्छा, पंजाब से तो अभी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बनता है कि पंजाब की पहली महिला मुख्य सचिव, चीफ सेक्रेटरी कौन बनी थी? तो विनी महाजन बनी थी। अभी पंजाब सरकार ने ही घर घर निगरानी एप्लीकेशन को भी लॉन्च किया था। उसके अलावा एक कोवा पंजाब एप्लीकेशन इन्होंने लॉन्च किया था। और एक और पॉइंट बताया था मैंने आपको कि पंजाब सरकार ने जो सरकारी कर्मचारी होते हैं उनके रिटायरमेंट एज को 60 से घटा करके 58 कर दिया, जबकि तमिलनाडु सरकार ने 58 से बढ़ा करके 59 करा था। और पंजाब में आपको आईआईटी रोपड़ मिलेगा और उसने अभी वार्ड बोट नाम से एक रोबोट बनाया था। पंजाब के मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह हैं, गवर्नर हैं वीपी सिंह बदनौर और यहाँ की जो कैपिटल है वो है चंडीगढ़। फिर अगला प्रश्न हमारा बुक पे है, the Yogini poems love and life नाम की बुक को अभी रिलीज किया गया है, इसको लिखा किसने है? डॉक्टर अदीशा दास ने इसको लिखा है। उड़ीसा की जानी मानी कवयित्री हैं ये डॉक्टर उदीशा दास, और इन्होंने ही अपनी कविताओं की चौथी किताब the Yogini poems love and life को जारी किया है। बाकी करण पुरी, अभी इन्होंने हैशटैग मी टू नाम से एक बुक को लॉन्च किया था। और काजुओ इशिगुरो, इंपॉर्टेंट मार्क कर लो, जाने कितनी बार बोल चुका हूँ तो ये याद हो गया होगा आपको। अभी इन्होंने Klara and the sun book को लिखा है, जो कि अगले साल मार्च में इसको लॉन्च किया जाएगा। और याद रखना 2017 का लिटरेचर का नोबेल पुरस्कार इन्होंने जीता था, इसीलिए मैं कहता हूँ ये नाम इंपॉर्टेंट है। और 2019 का लिटरेचर का नोबेल पुरस्कार किसने जीता था? पीटर हैंडके ने जीता था।
का नोबेल पुरस्कार से एक और नाम याद रख सकते हो तो रखो, वैसे रखना पड़ेगा आपको। आ, उनका नाम है अमर्त्य सेन। 1998 में, हाँ 1998 ही है, आ, उनको मिला का नोबेल पुरस्कार। और आपको मुझे बताना है अमर्त्य सेन, इनका नाम अभी न्यूज़ में था, अवार्ड मिला था, इतना मैं आपको बता दूं। एक शांति पुरस्कार मिला था, किस देश ने उनको दिया था यह आपको बताना है। शांति पुरस्कार मिला था इनको अभी, तो बताओ अमर्त्य सेन अभी न्यूज़ में थे, किस कारण से न्यूज़ में थे। बाकी जेके रॉलिंग की बात करेंगे तो द इकाबोग नाम की बुक लिखी है इन्होंने, हैरी पॉटर सीरीज की, तो ये लेखक लेखिका है ही सही। फिर है अभी प्रोग्रामिंग और डेटा साइंस में दुनिया का पहला ऑनलाइन बीएससी डिग्री कोर्स किसने शुरू किया? आंसर होगा आईआईटी मद्रास ने। तो अभी आईआईटी मद्रास ने ही बीएससी के लिए प्रोग्रामिंग और डेटा साइंस में ऑनलाइन डिग्री प्रोग्राम और डिप्लोमा पाठ्यक्रम को शुरू किया है। और इस तरीके से आईआईटी मद्रास दुनिया में ऑनलाइन डिग्री प्रोग्राम शुरू करने वाला पहला इंस्टीट्यूट भी बन गया है। तो जिन स्टूडेंट्स ने बारहवीं कर ली है वो इस ऑनलाइन प्रोग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। अच्छा, आईआईटी मद्रास से कुछ और पॉइंट्स मैं आपको बताऊं तो एक तो भारत की पहली हाइपरलूप पॉड प्रतियोगिता का आयोजन यहीं पे किया जाएगा। और अभी आपको याद होगा एचआरडी मंत्रालय ने जो नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग जारी की थी उसमें ओवरऑल कैटेगरी में टॉप पे था आईआईटी मद्रास, ओवरऑल कैटेगरी में। लेकिन अगर क्यूएस रैंकिंग के अकॉर्डिंग आपसे पूछा जाए तो आईआईटी बॉम्बे उसमें टॉप पे था। और एक द टाइम्स हायर एजुकेशन की एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग आई थी, उसमें आईआईएससी बेंगलुरु टॉप पे था भारत में। और जो क्यूएस रैंकिंग मैंने आपको बताई उसमें आईआईटी बॉम्बे टॉप पे था, वो भारत में टॉप पे था। वैसे तो टॉप पे एमआईटी था, मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी। और आईआईटी बॉम्बे की बात करेंगे, अभी इसने ध्रुव नाम से एक चिप बनाई है और अभी क्वारंटाइन एप्लीकेशन भी इसने बनाया था और डिजिटल स्टेथोस्कोप आयुसिंक नाम से बनाया था। और आईआईटी गुवाहाटी ने फ्लाइजी मोबाइल एप्लीकेशन को डेवलप किया। और आईआईटी कानपुर अभी कोविड नाइन्टीन महामारी से लड़ने के लिए हर दिन पच्चीस हजार मास्क बनाएगा, ऐसा इसने कहा है। और गाइज अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ इसे लाइक करते हुए चलना। देखिए आप लोगों ने अभी लाइक किया है या नहीं किया है, नहीं किया है तो अभी इसको लाइक कर दीजिए, लास्ट तक आप लोग भूल जाओगे मैं कह रहा हूँ। और हाँ, इसे शेयर भी जरूर कर देना अपने दोस्तों के साथ में। और अगर आप में से कोई स्टूडेंट इस चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहा है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के बाद में पास में बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा ताकि आगे के आपको नोटिफिकेशन मिलते रहें, ताकि आपसे कोई भी वीडियो मिस न हो। बेल आइकन को प्रेस करना जरूरी है। चलिए बढ़ते हैं आगे। फिर है प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना को किस महीने तक बढ़ा दिया गया है? तो आंसर होगा नवंबर तक। मतलब नवंबर तक गरीब परिवारों को सरकार की ओर से मुफ्त में अनाज मिलता रहेगा और इसके विस्तार से नब्बे हजार करोड़ रुपए ज्यादा खर्च होंगे। और क्या है ये योजना? जब आपको याद होगा देश में लॉकडाउन लगाया गया था तो इसको शुरू किया गया था। तो इसमें जो राशन कार्ड धारक हैं जो उनको अनाज मिलता है उसका डबल अनाज दिया जा रहा है। पांच किलो या तो गेहूं या चावल ले लो और साथ में एक किलो दाल भी दी जा रही है हर महीने। फिर है बेट 2020 ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा बियॉन्से को। पॉप स्टार हैं ये बियॉन्से और इन्हीं को अभी बेट 2020 ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड से सम्मानित किया गया। और क्यों मिला इन्हें ये सम्मान? तो इनके द्वारा लंबे समय से किए जा रहे परोपकारी कार्यों के लिए, जिसमें कोविड नाइन्टीन राहत कार्य भी शामिल है, उसी के लिए इनको ये सम्मान मिला है। और ये सम्मान दिया किसने इनको? अमेरिका की पूर्व फर्स्ट लेडी यानी कि मिशेल ओबामा ने दिया। ये जो बेट अवार्ड्स है ये एक अमेरिकी अवार्ड शो है जो अफ्रीकी अमेरिकी या दूसरे जो अल्पसंख्यक माइनॉरिटीज होते हैं उनके लिए है। अच्छा, वैसे मानवता की भलाई के लिए एक और पुरस्कार होता है जिसे कहते हैं डेनी कॉय ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड, और ये अवार्ड यूनिसेफ देता है, जो लास्ट टाइम मिला था प्रियंका चोपड़ा को। अच्छा, एक वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन डे भी होता है जो हम कब मनाते हैं? 19 अगस्त को मनाते हैं। और एक ह्यूमन से एक और डे याद रखो, ह्यूमन राइट डे, वो हम 10 दिसंबर को मनाते हैं। बाकी यहाँ पे टोनी एंड सिंह की बात करेंगे तो मिस वर्ल्ड 2019 का खिताब जीता था इन्होंने, जमैका से हैं, भारतीय मूल की हैं ये। और जोजीबिनी टुंजी मिस यूनिवर्स 2019 का खिताब जीता था और ये कहाँ से हैं? ये साउथ अफ्रीकन है। और क्वारेशा अब्दुल करीम, ये क्रिस्टोफ मैरियक्स पुरस्कार जीता था इन्होंने, आ, ये साउथ अफ्रीका के एचआईवी खोज करता है। फिर है राष्ट्रीय चिकित्सा दिवस, नेशनल डॉक्टर्स डे कब मनाया गया? तो आंसर होगा 1 जुलाई को। और 1 जुलाई को ही क्यों मनाते हैं? क्योंकि 1 जुलाई 1882 को डॉक्टर बिधान चंद्र रॉय का जन्म हुआ था। वैसे इनकी मृत्यु भी 1 जुलाई को ही हुई थी। भारत के महान चिकित्सकों में से एक थे और इन्हीं के सम्मान में 1 जुलाई को ये दिन हम मनाते हैं। याद रखना, पश्चिम बंगाल के दूसरे मुख्यमंत्री भी यह रह चुके हैं। 1961 में भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न इनको मिला है। वैसे इनका जन्म पटना बिहार में हुआ था। अच्छा, इस डे की थीम भी आप याद रखो, lessen the mortality of COVID nineteen. अच्छा, डॉक्टरों से कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स मैंने आपको बताए थे, वो आपको याद रखने चाहिए। और वैसे आप जानते हो कोविड काल चल रहा है तो डॉक्टर्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं हमारे लिए। तो डॉक्टर से कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि भारत की पहली महिला डॉक्टर कौन थी? आनंदी गोपाल जोशी थी। और highest Indian award in medical field ये इन्हीं के नाम पे दिया जाता है, बीसी रॉय अवार्ड। और रेलवे ने भी आपको याद होगा डॉक्टरों के लिए एक बूथ भी डिजाइन किया था जहां पे वो बिना संपर्क में आए मरीजों की जांच कर सकते हैं। उस बूथ का नाम रखा था चरख। और अभी मणिपुर के एक डॉक्टर भी न्यूज में थे, थंगजाम धबाली सिंह, जापान के order of rising sun award से इनको सम्मानित किया गया था। तो ये याद रखना। देखो वैसे 1 जुलाई को हम और भी डे मनाते हैं, जैसे कि राष्ट्रीय डाक कर्मचारी दिवस, और भारतीय डाक के डायरेक्टर जनरल कौन है? अरुंधति घोष। और 1 जुलाई को ही नेशनल चार्टेड अकाउंट्स डे भी मनाते हैं। बहत्तरवां चार्टेड अकाउंट डे मनाया इस बार हमने। और क्यों मनाते हैं? क्योंकि 1 जुलाई 1949 को institute of chartered accounts of India की स्थापना हुई थी। और इसकी थीम भी है transforming the future, enabling excellence, augmenting trust. फिर है हाल ही में आइसलैंड के दोबारा से राष्ट्रपति कौन बन गए हैं? तो आंसर होगा गुडनी जोहानसन। तो आइसलैंड के अभी तक के प्रधानमंत्री थे, लेकिन अभी जब राष्ट्रपति पद के लिए चुनाव हुए तो दोबारा से इनको राष्ट्रपति चुन लिया गया है। क्या नाम है? गुडनी जोहानसन। माइकल मार्टिन की बात करेंगे, आयरलैंड के नए प्रधानमंत्री बने अभी। और मुबात बेक बुरुनोव किर्गिस्तान के नए प्रधानमंत्री बने थे।
और लॉजरस चकवेरा मलावी के नए राष्ट्रपति बने ये। आइसलैंड की बात करेंगे, कैपिटल इसकी है रेकजॉविक, करेंसी है आइसलैंडिक क्रोना। फिर एक किस राज्य सरकार ने skill connect forum portal launch किया है? तो आंसर होगा कर्नाटक की सरकार ने। तो इस पोर्टल का उद्देश्य क्या है कि जो लोग नौकरी की तलाश कर रहे हैं और जो नियोक्ता है यानी कि जो प्राइवेट कंपनीज हैं उनको आपस में जोड़ा जाएगा, ताकि जो जॉब की तलाश कर रहे हैं उनको जॉब मिल जाए और जो नियोक्ता प्राइवेट कंपनीज एक अच्छे एम्प्लॉयर की तलाश कर रही है उन्हें अच्छा एम्प्लॉय मिल जाए। कर्नाटक का आपका कैपिटल बेंगलुरु है, मुख्यमंत्री हो गए बी एस येदियुरप्पा, गवर्नर है वाजूभाई वाला। कर्नाटक से और क्या पॉइंट याद रख सकते हो? अभी 18 जून को कर्नाटक ने मास्क दिवस के रूप में मनाया है और पांचवी कक्षा तक के बच्चों के लिए जो ऑनलाइन क्लासेज होती है उसको प्रतिबंध कर दिया, मध्य प्रदेश ने भी कर दिया था इनके बाद। और एक कोरोना वॉच एप्लीकेशन कर्नाटक सरकार ने लॉन्च किया था और बेंगलुरु में बाढ़ की चेतावनी के लिए मेघ संदेश एप्लीकेशन को लॉन्च किया था और जनसेवक योजना, आप्त मित्र एप्लीकेशन और नमस्ते ओवर हैंडशेक अभियान भी कर्नाटक ने ही शुरू किया था। कर्नाटक में आपको Bandipur national park, Anshi national park, Bannerghatta national park, Nagarhole national park, ये सब आपको यहीं मिलेंगे। फिर अभी छत्तीसवें आसियान शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की? तो आंसर होगा वियतनाम में। बाई एनुअल, बाई एनुअल मतलब एनुअल मतलब साल में, बाई मतलब दो, साल में दो बार होता है ये आसियान समिट। और अभी जो इसका छत्तीसवां संस्करण हुआ वो वियतनाम के हनोई में आयोजित किया गया वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए। और इसकी थीम रही थी cohesive and responsive ASEAN. Actually ये पहले अप्रैल में होने वाला था लेकिन कोविड नाइन्टीन के कारण नहीं हो पाया। तो याद रखना 2020 में जो आसियान की अध्यक्षता है वो किसके पास है? वियतनाम के पास है। और जिसके पास जिस साल में अध्यक्षता होती है उस साल जितनी भी मीटिंग होती है उसकी वही उसकी अध्यक्षता करता है। और मैंने आपको एक उदाहरण भी दिया था, जैसे कि जी ट्वेंटी की जो इस साल अध्यक्षता है, चेयरमैनशिप है, वो सऊदी अरब के पास है। इसलिए आप देख रहे होंगे इस साल जितनी भी आपकी जी ट्वेंटीज की आ, मीटिंग हुई है, जैसे कि ऊर्जा मंत्रियों की बैठक हो गई, वित्त मंत्रियों की बैठक हो गई या कोई भी बैठक हुई है, उसकी अध्यक्षता सऊदी अरब ने ही की है। आसियान की बात कर लेते हैं तो फुल फॉर्म होती है association of South East Asian nation. 1967 में इसकी स्थापना हुई थी और इसका हेडक्वार्टर जकार्ता इंडोनेशिया में है। और टोटल मेंबर कंट्रीज हैं 10। कौन कौन से हैं? Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand और वियतनाम। इसकी जो चेयरमैनशिप होती है वो हर साल अल्फाबेटिकल ऑर्डर में दी जाती है। जैसे कि इस साल वियतनाम के पास है, पिछले साल थाईलैंड के पास थी और अगले साल ब्रुनेई के पास होगी। फिर एक किस राज्य की सरकार ने कोविड वॉरियर क्लब की स्थापना की है? तो आंसर होगा पश्चिम बंगाल की सरकार ने। तो पश्चिम बंगाल ने मुर्शिदाबाद जिले में कोविड वॉरियर क्लब की स्थापना की है, जिसमें ऐसे लोग शामिल होंगे जो इस बीमारी से ठीक हो चुके हैं और अब वे इस बीमारी से निपटने में प्रशासन की सहायता करने के लिए तैयार हैं। तो याद रखना सिंपल सा, कोविड वॉरियर क्लब की स्थापना की है पश्चिम बंगाल में। पश्चिम बंगाल की बात करेंगे, कैपिटल कोलकाता है और कोलकाता है हुगली नदी के किनारे, जहां पे भारत की पहली अंडर वाटर ट्रेन चलेगी। कोलकाता में आपको यूको बैंक का हेडक्वार्टर मिलेगा, जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर मिलेगा और ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड का हेडक्वार्टर भी मिलेगा। मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी और गवर्नर हैं जगदीप धनखड़। इसके अलावा आप याद रख सकते हो, पश्चिम बंगाल ने प्रवासियों के लिए एग्जिट एप्लीकेशन को शुरू किया था और कृषि मंत्रालय की जो रिपोर्ट आई थी 2018-19 की, उसमें बताया था कि सब्जियों के उत्पादन में सबसे टॉप पर है पश्चिम बंगाल और फलों में आंध्र प्रदेश टॉप पर था। उसके अलावा भी पश्चिम बंगाल सरकार ने मातृ स्मृति योजना को शुरू किया था और इसने हर पुरुष और प्रोचेष्टा स्कीम भी शुरू की थी। और आपको याद होगा पश्चिम बंगाल के आसनसोल में जो चित्ररंजन लोकोमोटिव वर्क्स है, उसने वित्त वर्ष 2020 में 431 लोकोमोटिव बना करके वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया था। और आसनसोल रेलवे स्टेशन में देश का पहला रेलवे रेस्टोरेंट शुरू किया गया, जिसका नाम क्या है, restaurant on wheels, restaurant on wheels. तो इन सभी कारण से अभी पश्चिम बंगाल न्यूज में था। फिर है इंडियन ऑयल और एनटीपीसी ने किस राज्य या यूनियन टेरिटरी में वेस्ट टू एनर्जी प्लांट विकसित करने के लिए समझौता किया? तो आंसर होगा दिल्ली में। तो दिल्ली के ओखला में ये वेस्ट टू एनर्जी प्लांट बनाया जाएगा और इसी के लिए इंडियन ऑयल और एनटीपीसी और साउथ दिल्ली नगर निगम के बीच में एक समझौता हुआ है। तो ये जो प्लांट होगा ये एक मॉडल के रूप में काम करेगा, जिसकी सफलता से देश के बाकी शहरों में भी ऐसे प्लांट बनाने में आ, मदद मिलेगी। अच्छा, वेस्ट टू एनर्जी प्लांट से एक और पॉइंट याद रखना, और याद रखना ये वेस्ट टू एनर्जी प्लांट में गैसिफिकेशन टेक्नोलॉजी का यूज किया जाएगा। एनटीपीसी के सीएमडी आपके गुरदीप सिंह है, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है। और देखो इंडियन ऑयल से एक नया अपॉइंटमेंट वैसे तो मैं आपको आगे बताने वाला हूं, लेकिन यहाँ पे इंडियन ऑयल का नाम आ गया तो याद रख लो, इसके नए चेयरमैन बन गए हैं कौन, श्रीकांत माधव वैद्य। और इसी तरह से वेस्ट टू एनर्जी प्लांट से आपको याद आना चाहिए, भारतीय रेलवे ने भी अभी भुवनेश्वर में अपना वेस्ट टू एनर्जी प्लांट खोला है। और वेस्ट की बात हुई है तो आपको याद होना चाहिए कि छत्तीसगढ़ 100% कचरे का निपटान यानी कि डिस्पोज करने वाला देश का पहला राज्य बनेगा। फिर अभी किस बैंक ने किसानों के लिए ई किसान धन एप्लीकेशन को लॉन्च किया है? तो आंसर होगा एचडीएफसी बैंक ने। तो इस एप्लीकेशन की मदद से देश के जो किसान हैं वो अपने मोबाइल पर ही कृषि और बैंकिंग से जुड़ी सेवाओं का लाभ ले सकेंगे, जैसे कि मंडी के भाव उनको पता करने हो, कृषि से जुड़ी कोई नई खबर उनको चाहिए, मौसम की सूचना चाहिए है, सरकार जो नई नई स्कीम्स लेकर के आती है उसके बारे में जानकारी चाहिए है, तो ये सब उनको यहाँ पे मिल सकेगी। और इसी के साथ बैंकिंग की सुविधाएं भी, जैसे कि लोन के बारे में अप्लाई करना, जैसे कि लोन के लिए अप्लाई करना हो, बैंक अकाउंट खुलवाना हो, बीमा के बारे में या किसान क्रेडिट कार्ड के बारे में जानकारी चाहिए तो वो सब यहीं पे मिल सकेगी। तो कि इस एप्लीकेशन का नाम याद रखना, ई किसान धन ऐप लॉन्च किया इसको किसने, एचडीएफसी बैंक ने। बाकी बैंक ऑफ बड़ौदा भी न्यूज़ में था, अपनी लोन प्रोसेस को पूरी तरह से डिजिटल बनाएगा ये, और इंडसइंड बैंक मोबाइल पर करंट अकाउंट खोलने की सुविधा देने वाला पहला बैंक बना है। और यस बैंक ने अभी युवा पे नाम से डिजिटल मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया है। एचडीएफसी की बात कर लेंगे, 1994 में स्थापना हुई थी, मुंबई में हेडक्वार्टर है और एमडी सीईओ है आदित्य पुरी। इसकी टैगलाइन क्या है, वी अंडरस्टैंड योर वर्ल्ड. और अभी एचडीएफसी बैंक ने हैशटैग हम हार नहीं मानेंगे नाम से सॉन्ग रिलीज किया था, सेफ्टी ग्रिड अभियान शुरू किया था और senior citizen care fixed deposit योजना भी शुरू की थी। और अभी इसके एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर को पुनर्नियुक्त रीअपॉइंट किया गया, क्या नाम है उनका, केजाद भरूचा। फिर है आईसीसी के चेयरमैन ने इस्तीफा दे दिया है, इनका नाम बताइए। तो आंसर होगा शशांक मनोहर। तो अभी इन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया और इनके जाने के बाद जो डेप्यूटी चेयरमैन है इमरान ख्वाजा, इनको इंटरिम चेयरमैन बनाया गया है। मतलब जब तक कि कोई परमानेंट चेयरमैन नहीं आ जाते तब तक ये काम संभालेंगे, इन्हीं को कहा जाता है इंटरिम चेयरमैन। ये सिंगापुर से हैं। वैसे वैसे सिंगापुर से आपको एक नाम और याद रखना है, डैरेन टांग का। Daren Tang world intellectual property organisation के डायरेक्टर जनरल बने थे ये। अच्छा, तुषार मेहता, ये भी एक नया क्वेश्चन है, ध्यान से सुनो, यहीं पे बता रहा हूं आपको। सॉलिसिटर जनरल है, पहले तो ये याद रखो, अभी इनका कार्यकाल तीन साल के लिए बढ़ा दिया गया। और अटॉर्नी जनरल के बारे में आपको पहले ही बता चुका हूँ, के के वेणुगोपाल है और अभी इनका कार्यकाल एक साल के लिए बढ़ाया गया था। बाकी आईसीसी मतलब इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, जिसकी स्थापना 1909 में हुई थी, दुबई यूएई में हेडक्वार्टर है और इसके सीईओ हैं मनु सानी। और आईसीसी से एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फिर से मैं आपको बताऊं तो आईसीसी के एलीट पैनल में किस भारतीय अंपायर को शामिल किया गया, तो याद रखना नितिन मेनन को, तीसरे भारतीय बने हैं इस तरह से इसमें शामिल होने वाले और सबसे यंगेस्ट एम्पायर भी। आईसीसी एक पॉइंट याद रखो, इसने साल के बेस्ट खिलाड़ी का अवार्ड किसको दिया था, बेन स्टोक्स को दिया था पुरुषों में। महिलाओं में बात करेंगे तो एलिसे पेरी को दिया था जो कि ऑस्ट्रेलिया से हैं। और पुरुषों को जो पुरस्कार दिया जाता है उसको कहते हैं गारफील्ड सोबर ट्रॉफी, और महिलाओं को जो दिया जाता है उसको कहते हैं रचिल्ड हे हो फ्लिंट अवार्ड। इसके अलावा आईसीसी एक और अवार्ड देता है जिसको कहते हैं ICC spirit of cricket award, खेल भावना पुरस्कार, जो मिला था विराट कोहली को, ये भी याद रखना। फिर है भारत के किस हेल्प डेस्क ने कोग एक्स 2020 में दो पुरस्कार जीते, तो आंसर होगा my GOV corona help desk. तो भारत के my GOV corona help desk ने ग्लोबल लीडरशिप समिट और festival of artificial intelligence and emerging technology COG X 2020 में दो अवार्ड जीते हैं। एक अवार्ड तो मिला है कोविड नाइन्टीन सोसाइटी के लिए सर्वश्रेष्ठ नवाचार का, यानी कि बेस्ट इनोवेशन फॉर कोविड नाइन्टीन। एक मिला है people's choice COVID nineteen overall winner. अब बात करें ये my GOV corona help desk ये क्या है, तो नाम से ही क्लियर है, ये एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी पर बेस्ड एक चैटबॉट है, जिसमें भारतीय नागरिक कोविड 19 से संबंधित लेटेस्ट जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसे पाँच दिन के रिकॉर्ड टाइम में बनाया गया था। और कॉगएक्स की बात करेंगे तो ये लंदन में हर साल आयोजित किया जाता है। ये दुनिया में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी के सबसे बड़े इवेंट्स में से एक है। फिर किसे भारतीय जनसंचार संस्थान यानी कि Indian Institute of Mass Communication का डायरेक्टर जनरल महानिदेशक नियुक्त किया गया तो आंसर होगा संजय द्विवेदी को। ये जो Indian Institute of Mass Communication है, ये सूचना और प्रसारण मंत्रालय के अंतर्गत आने वाला एक स्वायत्त संस्थान है, ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूट है। अच्छा, ये तो है संजय द्विवेदी। एक संजय कोठारी भी हमने पढ़ा था, चीफ विजिलेंस कमिश्नर, मुख्य सतर्कता आयुक्त बने थे। और बिमल जुल्का ये चीफ इंफॉर्मेशन कमिश्नर बने थे, मुख्य सूचना आयुक्त। और उदय कोटक ये कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री के अध्यक्ष बने थे और वैसे ये कोटक महिंद्रा बैंक के एमडी सीईओ हैं। फिर है इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन, इसके नए अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया तो आंसर होगा श्रीकांत माधव वैद को। ये मैं आपको पीछे बता ही चुका हूँ, लेकिन मैं सेपरेट अलग से क्वेश्चन इसलिए करा रहा हूँ क्योंकि ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है। और इन्होंने किसका स्थान लिया? संजीव सिंह का स्थान लिया, जो कि अभी तीस जून को रिटायर्ड हो गए। तो अब आपको याद रखना है श्रीकांत माधव वैद का नाम। बाकी नितिन मेनन की बात करेंगे, अभी आईसीसी के एलिट पैनल में शामिल होने वाले तीसरे भारतीय और सबसे युवा एम्पायर बने। और प्रमोद अग्रवाल कोल इंडिया के सीएमडी बने और कृष्णेंदु मजूमदार बाफ्ता बाफ्ता के नए अध्यक्ष बने। फिर है केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड यानी कि central board of film certification, मतलब जो एक तरह से सेंसर बोर्ड होता है जो कि रेटिंग वगैरह देता है फिल्मों को, उसके नए सीईओ कौन बन गए हैं? तो आंसर होगा रविंदर भाकर, या अनुराग श्रीवास्तव का स्थान लेंगे। बाकी विक्रम पावह अभी बीएमडब्ल्यू ग्रुप इंडिया के अध्यक्ष बने। दिलीप उमान ये स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया के अध्यक्ष बने थे। और गोविंद राजुलू चिंतला ये नाबार्ड के नए अध्यक्ष बने। और अगर central board of film certifications की बात करेंगे, इसके चेयरमैन है प्रसून जोशी, मुंबई में हेडक्वार्टर इसका। फिर अभी किसे जेनेवा स्थित संयुक्त राष्ट्र के लिए भारत के राजदूत और स्थायी प्रतिनिधि के रूप में नियुक्त किया गया तो आंसर होगा इंद्रमणि। अच्छा, अब इस क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान से समझना। अभी कुछ दिन पहले हम लोगों ने पढ़ा था टी एस तिरुमूर्ति के बारे में। तो जो आपका मेन जो यूनाइटेड नेशन है जिसका हेडक्वार्टर आपका न्यूयॉर्क में है, वहां पे भारत के स्थायी प्रतिनिधि परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव बनाया गया था टी एस तिरुमूर्ति को। और यहाँ प्रश्न में लिखा हुआ है जेनेवा में स्थित संयुक्त राष्ट्र, तो जेनेवा में जो संयुक्त राष्ट्र का ऑफिस है वहां पे भारत के रिप्रेजेंटेटिव बनाया गया है इंद्रमणि पांडे को। और जेनेवा में संयुक्त राष्ट्र के जितने भी संगठन हैं जैसे कि डब्ल्यू एच ओ वगैरह, इनका हेडक्वार्टर वहीं पर है जेनेवा स्विट्जरलैंड में, तो उन सब में भारत को रिप्रेजेंट करेंगे ये। बाकी ब्रजेंद्र नवनीत की बात करेंगे, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में भारतीय राजदूत बने थे। और राजीव टोपनो वर्ल्ड बैंक के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर का वरिष्ठ सलाहकार सीनियर एडवाइजर बनाया गया था इनको। और आभास झा, ये भी नाम याद रखो, इंडियन इकोनॉमिस्ट हैं ये, और इन्हें वर्ल्ड बैंक ने साउथ एशिया में जलवायु परिवर्तन और आपदा जोखिम प्रबंधन का प्रैक्टिस मैनेजर नियुक्त किया था।
फिर अभी केरल की सरकार ने विदेश और अन्य राज्यों से लौटने वाले पेशेवरों के लिए किस नाम से एक प्रोजेक्ट शुरू किया है? तो आंसर होगा ड्रीम केरल प्रोजेक्ट। तो अभी कोविड 19 महामारी के कारण जिन लोगों की नौकरी छूट गई है वो लोग विदेशों से या दूसरे राज्यों से वापस अपने राज्य केरल में लौट रहे हैं तो उनकी क्षमता का, उनके अनुभव का लाभ उठाने के लिए ये प्रोजेक्ट शुरू किया गया है। इसमें केरल सरकार उनको कुछ ना कुछ नौकरी वगैरह देगी। क्या नाम है? ड्रीम केरल प्रोजेक्ट नाम है। केरल की बात करेंगे तो इसकी जो कैपिटल तिरुवनंतपुरम है, इसके मुख्यमंत्री हैं पिनाराई विजयन और गवर्नर हैं आरिफ मोहम्मद खान। यहाँ के चीफ जस्टिस का नाम है एस मणिकुमार। अभी याद होगा देश की पहली एलएनजी बस सेवा केरल के कोची में ही शुरू हुई थी। उसके अलावा देश की पहली सुपर फैब लैब ये भी स्थापित की गई थी केरल में ही। और केरल की पहली महिला डीजीपी बनी थी आर श्रीलेखा। उसके अलावा प्लाज्मा थेरेपी को यूज करने वाला पहला राज्य मैंने आपको बताई दिया केरल है। अभी ब्रेक द चेन कार्टून अभियान भी शुरू किया था केरल ने और जो गरीब परिवार हैं उनको इंटरनेट तक पहुंच प्रदान करने के लिए उनको फ्री इंटरनेट देने के लिए एक प्रोजेक्ट शुरू किया था के फोन नाम से। उसके अलावा सबरीमाला मंदिर आपको केरल में ही मिलेगा और रैपिड स्क्रीनिंग के लिए तिरंगा नाम से वाहन भी शुरू किया था केरल की सरकार ने और जियो फेंसिंग एप्लीकेशन का प्रयोग करने वाला पहला राज्य भी बना था केरल। और केरल की स्वास्थ्य मंत्री का नाम याद रखना है आपको के के शैलजा है, क्योंकि इन्हें यूनाइटेड नेशन ने सम्मानित किया था कोरोना वायरस से निपटने के लिए इन्होंने जो प्रयास किए थे उसके लिए। फिर है पाकिस्तानी सेना में पहली महिला लेफ्टिनेंट जनरल के रूप में किसको नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा निगार जौहर को। एक्चुअली में इन्हें पाकिस्तान की सेना की पहली महिला सर्जन जनरल के रूप में नियुक्त किया गया है, तो इनका नाम ध्यान रखना है। बाकी विनी महाजन पंजाब की पहली महिला चीफ सेक्रेटरी बनी थी ये। मनमीत कौर की बात करेंगे तो पाकिस्तान की पहली सिख महिला पत्रकार हैं जिन्हें ब्रिटेन में एक प्रतिष्ठित पुरस्कार के लिए नामित किया गया था। ये नाम इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि ये तीसरी महिला बनी थी भारतीय सेना के इतिहास में जो लेफ्टिनेंट जनरल बनी थी। और पहली कौन थी? पहली अगर पूछ लेंगे तो पुनीता अरोड़ा थी। फिर है किस राज्य या यूनियन टेरिटरी में पौधे लगाओ पर्यावरण बचाओ अभियान को शुरू किया जाएगा? तो आंसर होगा दिल्ली में। तो दिल्ली में प्रदूषण को कम करने के लिए दिल्ली सरकार ये 10 जुलाई से लेके 26 जुलाई तक ये वृक्षारोपण अभियान शुरू करेगी जिसका नाम है पौधे लगाओ पर्यावरण बचाओ अभियान। अच्छा, दिल्ली अभी काफी न्यूज में था, मैं आपको कुछ पॉइंट्स बताता हूँ। जैसे कि दिल्ली में देश का पहला प्लाज्मा बैंक बनाया जाएगा और अभी दिल्ली सरकार ने एक्सेस कोरोना एप्लीकेशन को लॉन्च किया था। उसके अलावा दिल्ली सरकार ने ऑपरेशन शील्ड को भी लॉन्च किया था और फाइव टी प्लान को भी शुरू किया था कोविड नाइन्टीन के स्प्रेड को, फैलने को, प्रसार को कंट्रोल करने के लिए। बाकी दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल हैं और लेफ्टिनेंट गवर्नर है अनिल बैजल। फिर अभी किस भारतीय अमेरिकी को 2020 ग्रेट इमिग्रेंट्स सम्मान से सम्मानित किया जाएगा? तो आंसर होगा एक तो सिद्धार्थ मुखर्जी को और एक राज चेट्टी को। तो कोविड नाइन्टीन स्वास्थ्य संकट को दूर करने के प्रयासों में जो इन्होंने योगदान दिया है उसके लिए इन्हें 38 प्रवासियों की लिस्ट में शामिल किया गया है, जिन्हें इस साल अमेरिका के स्वतंत्रता दिवस के समारोह पर अमेरिकी फाउंडेशन के द्वारा 2020 ग्रेट इमिग्रेंट्स सम्मान से सम्मानित किया जाएगा। तो वैसे तो लिस्ट में टोटल 38 नेम है, लेकिन आपको इन दोनों के नाम याद रखने हैं क्योंकि ये भारतीय अमेरिकी हैं। क्या नाम है? सिद्धार्थ मुखर्जी और राज चेट्टी। ये जो सिद्धार्थ मुखर्जी हैं ये पुलित्जर पुरस्कार विजेता हैं और ऑन्कोलॉजिस्ट हैं, ये कैंसर विशेषज्ञ हैं। और जो प्रोफेसर राज चेट्टी हैं ये हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में इकोनॉमिक के प्रोफेसर हैं, अर्थशास्त्र पढ़ाते हैं। फिर है किसे एशिया रीजन के लिए कॉमनवेल्थ शॉर्ट स्टोरी प्राइज 2020 से सम्मानित किया गया, तो आंसर होगा कृतिका पांडे को। वैसे ये क्वेश्चन हम पहले भी पढ़ चुके हैं, दो तीन महीने पहले जब इनको अवार्ड देने की घोषणा की गई थी कि दिया जाएगा, लेकिन अभी इनको ये अवार्ड दिया गया तो मैंने आपको फिर बताया है ये प्रश्न कृतिका पांडे इसका आंसर होगा। और इन्हें ये जो सम्मान मिल रहा है ये मिल रहा है the great Indian tea and snacks story के लिए, ये झारखंड से हैं। बाकी राजेंद्र सिंह की बात करेंगे, अभी ब्रिटिश प्रधानमंत्री जो बोरिस जॉनसन है उन्होंने पॉइंट्स ऑफ लाइट ऑनर से सम्मानित किया था इनको। और अमर्त्य सेन जर्मनी का प्रतिष्ठित शांति पुरस्कार मिला था इनको। अच्छा, ये मैंने आपको बता दिया। आज के ही वीडियो में मैंने आपसे ये प्रश्न पूछा भी था कि किस देश के द्वारा इनको अभी शांति पुरस्कार मिला था, तो जर्मनी के द्वारा। और रतन लाल की बात करेंगे, ये इंपॉर्टेंट नाम है, विश्व खाद्य पुरस्कार 2020 जीता था इन्होंने। फिर है सिएरा लियोन गणराज्य में भारत का अगला राजदूत किसे नियुक्त किया गया, तो आंसर होगा राकेश कुमार अरोड़ा को। ये सिएरा लियोन एक वेस्ट अफ्रीकन कंट्री है और यहीं पे राकेश कुमार अरोड़ा को भारतीय राजदूत यानी कि एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। सिएरा लियोन की कैपिटल फ्री टाउन है और करेंसी है सिएरा लियोनन लियोन। बाकी संतोष झा बेल्जियम में भारतीय राजदूत बने हैं और गायत्री कुमार, ये इंपॉर्टेंट नाम रहेगा, ब्रिटेन में भारतीय उच्चायुक्त हाई कमिश्नर बनी है। और रविश कुमार ये फिनलैंड में भारतीय राजदूत बने हैं, एम्बेसडर बने हैं। अच्छा, अगर इस वीडियो को इस चैनल पे कोई फर्स्ट टाइम आया है तो आपको बता दूं, देखो राजदूत मतलब एम्बेसडर होता है, उच्चायुक्त मतलब हाई कमिश्नर होता है, और दोनों में क्या अंतर होता है ये मैंने आपको काफी डिटेल में समझाया हुआ है। और जनवरी से अभी तक जून तक जितने भी आपके एम्बेसडर और हाई कमिश्नर नियुक्त हुए हैं उन पे एक डेडिकेटेड ऑडियो भी मैंने बना दिया है और एक वीडियो भी मैंने अपलोड कर दिया है। ऑडियो का तो लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेकिन वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। फिर अभी किस राज्य के मुख्यमंत्री ने ई ग्रंथालय यानी कि ई लाइब्रेरी को शुरू किया है, तो आंसर होगा उत्तराखंड। उत्तराखंड के जो मुख्यमंत्री हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत, उन्होंने ही राज्यों के विश्वविद्यालयों और महाविद्यालयों में ई लाइब्रेरी की शुरुआत की है। अभी इसमें पांच यूनिवर्सिटीज और 104 कॉलेजेस को जोड़ा गया है। तो इस ई लाइब्रेरी के माध्यम से छात्रों को 35 लाख बुक्स अवेलेबल हो पाएंगी और 2.5 लाख से ज्यादा छात्र इससे जुड़ पाएंगे। और उत्तराखंड के जो शिक्षा मंत्री हैं डॉक्टर धन सिंह रावत, उन्होंने कहा है कि उत्तराखंड इसी के साथ पहला राज्य भी बन गया है जहां के हर कॉलेज को ई लाइब्रेरी से जोड़ा गया हो।
फिर है future of higher education nine mega trends, इस बुक को अभी रिलीज किया गया है। इसके लेखक कौन है? सी ए वी पट्टाभी राम इसके लेखक हैं। और इस बुक को रिलीज किसने किया? तो हमारे जो वाइस प्रेसिडेंट है एम वेंकैया नायडू जी, उन्होंने इस बुक को रिलीज किया है। अच्छा, एम वेंकैया नायडू जी से दो प्रश्न मैंने आपको बताए थे। एक तो इन्हें कोमोरोस के हाईएस्ट सिविलियन ऑनर जिसे कहते हैं ऑर्डर ऑफ ग्रीन क्रिसेंट, उससे सम्मानित किया था। और अभी जब इनके दो साल पूरे हो गए थे ना इनके कार्यकाल को एज ए वाइस प्रेसिडेंट, तो इन्होंने अपनी उपलब्धियों को बताने के लिए एक बुक लिखी थी जिसका नाम था लिसनिंग लर्निंग एंड लीडिंग, और उस बुक को लॉन्च किया था, रिलीज किया था अमित शाह ने, जो कि हमारे होम मिनिस्टर हैं। बाकी शोभा डे की बात करेंगे, lockdown liaisons living and others नाम की बुक को इन्होंने रिलीज किया। फिर एक किस देश ने एपेक समिट 2021 को रद्द कर दिया है? तो आंसर होगा न्यूजीलैंड ने। तो 2021 में न्यूजीलैंड के ऑकलैंड में होने वाली थी ये एपेक समिट, जिसे अभी न्यूजीलैंड ने कोविड 19 महामारी के कारण रद्द कर दिया है। इसके अलावा पहले 2019 में जब ये चिली में होने वाली थी तो चिली की सरकार ने हिंसक विरोध प्रदर्शन के कारण इसको रद्द कर दिया था। और इस साल 2020 में मलेशिया में आयोजित की जा रही है ये वर्चुअली, यानी कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए। बाकी एपेक की बात करेंगे, एशिया पैसिफिक इकोनॉमिक कोऑपरेशन इसका फुल फॉर्म हो गया, 1989 में स्थापना हुई थी और इसका हेडक्वार्टर है सिंगापुर में। न्यूजीलैंड की बात कर लेते हैं तो न्यूजीलैंड की कैपिटल वॉलिंगटन है, करेंसी है न्यूजीलैंड डॉलर और प्रधानमंत्री है जेकिंडा अर्डन। अभी न्यूजीलैंड ने अपने आप को कोरोना वायरस से मुक्त भी घोषित कर दिया था। और न्यूजीलैंड के एक क्रिकेटर का नाम याद रखो, रॉस टेलर, क्योंकि क्रिकेट के तीनों फॉर्मेट में 100 मैचेस खेलने वाले पहले खिलाड़ी बने हैं ये। अभी इन्हें रिचर्ड हेडली पदक भी मिला था। इसके अलावा 2021 में ही महिला रग्बी वर्ल्ड कप ये आपकी न्यूजीलैंड में ही आयोजित की जाएंगी। फिर अभी किस आईआईटी ने टीचिंग सेटअप मोबाइल मास्टर जी को डेवलप किया है? तो आंसर होगा आईआईटी कानपुर ने। तो घर से कक्षा टीचिंग सेटअप जिसका नाम है मोबाइल मास्टर जी, उसको डेवलप किया आईआईटी कानपुर ने। और इससे भारत के जो ग्रामीण क्षेत्र के छात्र हैं उनको बहुत मदद मिलेगी, बहुत फायदा होगा, क्योंकि इस सेटअप से स्मार्टफोन को यूज करके टीचर्स के लेक्चर्स को रिकॉर्ड किया जा सकता है। अभी आईआईटी कानपुर से आपको क्या-क्या पॉइंट्स याद आ रहे हैं? अभी इसने कहा था कि कोविड नाइन्टीन महामारी से लड़ने के लिए यह हर दिन पच्चीस हजार मास्क बनाएगा। इसके अलावा आईआईटी मद्रास से तो हम दो तीन पॉइंट पढ़ चुके हैं, वो आप याद रखो। एक तो सबसे इंपॉर्टेंट कि प्रोग्रामिंग और डेटा साइंस में दुनिया का पहला ऑनलाइन बीएससी डिग्री कोर्स शुरू किया इसने। इसके अलावा आईआईटी मद्रास से एक प्रोफेसर का नाम याद रखो, टी प्रदीप उनका नाम है। अभी इन्हें साइंस एंड टेक्नोलॉजी की कैटेगरी में 2020 का निक्केई एशिया अवार्ड भी मिला था। और अभी एचआरडी मंत्रालय ने जो नेशनल इंस्टीट्यूट रैंकिंग जारी की थी उसमें ओवरऑल कैटेगरी में टॉप पे था आईआईटी मद्रास। लेकिन अगर क्यूएस रैंकिंग के हिसाब से बात करेंगे तो भारत में आईआईटी बॉम्बे टॉप पे था और टाइम्स हायर एजुकेशन की एशिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग में भारत में आईआईएससी बेंगलुरु टॉप पे था, ये भी याद रखना। बाकी आईआईटी गुवाहाटी आप जानते ही हो, फ्लाईजी मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया था और आईआईटी बॉम्बे ने ध्रुव नाम से एक चिप विकसित की है। उसके अलावा इसने क्वारंटाइन एप्लीकेशन लॉन्च किया था और डिजिटल स्टेथोस्कोप आयु सिंक बनाया था। फिर एक किस राज्य सरकार ने विश्व प्रसिद्ध श्रवणी मेले को स्थगित कर दिया? तो आंसर होगा झारखंड ने। तो झारखंड सरकार ने देवघर में आयोजित किया जाता है ये विश्व प्रसिद्ध है श्रवणी मेला, इसे अभी कोविड 19 के कारण रद्द कर दिया है। और देवघर का जो ये शिव मंदिर है ना, यहाँ पे हर साल श्रवण के महीने में 30 लाख लोग, लगभग 30 लाख लोग शिवलिंग पर पानी चढ़ाने के लिए आते हैं। और ये जो शिव मंदिर है ये देश के 12 ज्योतिर्लिंगों में से एक है। अच्छा, मेलों से आपको याद आया होगा, अभी असम के गुवाहाटी के कामाख्या मंदिर में जो अम्बुबाची मेला आयोजित किया जाता है, इसे भी रद्द कर दिया गया था इतिहास में पहली बार। और जम्मू कश्मीर का खीर भवानी मेले को भी रद्द किया गया था। अच्छा, झारखंड की कैपिटल रांची है और रांची में ही याद रखना सेंट्रल कोल फील्ड का हेडक्वार्टर है। वैसे coal capital of India Jharkhand के धनबाद को ही कहते हैं। मुख्यमंत्री हैं हेमंत सोरेन और गवर्नर हैं द्रौपदी मुर्मू। और झारखंड हाईकोर्ट की चीफ जस्टिस का नाम क्या है? रवि रंजन है। एक रविशंकर झा भी नाम याद रखो, पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस बने थे ये। और एक रवि मित्तल भी नाम याद रखो, अभी हमारे नए स्पोर्ट्स सेक्रेटरी बने हैं ये, यानी कि खेल मंत्रालय में नए सचिव बने हैं रवि मित्तल। फिर है Cholamandalam MS general insurance के नए मैनेजिंग डायरेक्टर के रूप में किसको नियुक्त किया गया है? तो आंसर होगा वी सूर्य नारायण को। Cholamandalam MS general insurance का हेडक्वार्टर आपके तमिलनाडु के चेन्नई में है। बाकी कर्णम शेखर, ये अभी एक नया क्वेश्चन बता रहा हूं आपको, ध्यान से सुनना। इंडियन ओवरसीज बैंक के अभी तक एमडी सीईओ थे, लेकिन अभी ये रिटायर्ड हो गए हैं, तीस जून को ही रिटायर्ड हुए हैं। और श्रीकांत माधव वैद्य मैं आपको बता चुका हूं इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के नए अध्यक्ष बने हैं। और Brajendra Navneet world trade organisation में भारतीय राजदूत बने थे। फिर एक किसे 2020 के डायना पुरस्कार के लिए चुना गया है? तो आंसर होगा फ्रेया ठकराल को। दिल्ली की 13 साल की छात्रा है ये फ्रेया ठकराल, जिन्हें 2020 के डायना पुरस्कार के लिए चुना गया है। ये जो अवार्ड है ना, ये वेल्स की राजकुमारी डायना की जयंती पर युवाओं को सामाजिक और मानवीय प्रयासों के लिए दिए जाने वाला एक सम्मान है। और फ्रेया ठकराल को यह अवार्ड क्यों मिला? तो एक्चुअली इन्होंने रिसाइकलर एप्लीकेशन डेवलप किया है जो यूजर को अपशिष्ट संचालकों से जोड़ने का काम करता है। अपशिष्ट संचालक मतलब जो वेस्ट वगैरह, कचरा वगैरह इकट्ठा करते हैं वो, ताकि कचरे को सही तरीके से डिस्पोज किया जा सके, उसका निपटान किया जा सके। और खास तौर पे वो लोग जिनके पास कचरे को सही जगह पर छोड़ने का या तो कोई साधन वगैरह या समय वगैरह उनके पास नहीं है, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट एप्लीकेशन है। बाकी Jineth Bedoya Lima, UNESCO Guillermo Cano prize freedom award मिला था इनको। और किरण मजूमदार शो की बात करेंगे, आ, देखो तीन कारण से ये न्यूज में थी, तीनों मैं आपको बताता हूँ। एक तो E Y world entrepreneur of the year 2020 का सम्मान मिला था, और ऑस्ट्रेलिया का सर्वोच्च नागरिक सम्मान जिसे कहते हैं ऑर्डर ऑफ ऑस्ट्रेलिया इनको मिला था, और ये सम्मान पाने वाली चौथी भारतीय बनी थी। उसके अलावा medicine maker power list 2020 में टॉप 20 में भी इनका नाम था। और सिद्धार्थ वरदराजन भारतीय पत्रकार हैं, फ्रीडम ऑफ स्पीच अवार्ड मिला था इनको।
फिर अभी किसे रंगमंच के क्षेत्र में महाराष्ट्र सरकार के Natwarya Prabhakar Panshikar life time achievement award से सम्मानित किया जाएगा? तो आंसर होगा रत्नाकर मतकरी को। रत्नाकर मतकरी ये एक मराठी लेखक थे थे इसलिए बोला क्योंकि अभी कुछ समय पहले ही इनका निधन हो गया है। तो अब मरणोपरांत महाराष्ट्र की सरकार Natwarya Prabhakar Panshikar life time achievement award से इनको सम्मानित करेगी। तो रंगमंच और कला यानी कि थिएटर और आर्ट में इन्होंने जो योगदान दिए हैं उसके लिए इनको ये सम्मान मिलेगा। इसी के साथ आपको बता दूं, इन्हें रत्नाकर मतकरी को 1986 में दादा साहब फाल्के अवार्ड भी मिल चुका है, 2003 में संगीत नाटक अकादमी अवार्ड भी मिल चुका है और 2018 में साहित्य अकादमी का बाल साहित्य पुरस्कार भी इनको मिला था। तो ये इंपॉर्टेंट नाम होगा। बाकी महाराष्ट्र सरकार ने अभी दो पुरस्कार और दिए थे, एक तो गुलाब बाई सेगमनेकर को Vithabai life time achievement award दिया था और मधुवंती दांडेकर को अन्ना साहेब किर्लोस्कर पुरस्कार दिया था। और जावेद अख्तर से याद रखना, रिचर्ड डॉकिंस अवार्ड जीतने वाले पहले भारतीय बने थे। फिर अभी किस बैंक ने जिप ड्राइव नाम से ऑनलाइन इंस्टेंट ऑटो लोन सुविधा शुरू की है? तो आंसर होगा एचडीएफसी बैंक ने। तो अभी एचडीएफसी बैंक ने ये जिप ड्राइव नाम से ऑनलाइन इंस्टेंट ऑटो लोन सुविधा शुरू की है और इस योजना के तहत मात्र 10 सेकंड में व्हीकल लोन दिया जाएगा। बाकी इंडसइंड बैंक के बारे में पढ़ चुके हैं, मोबाइल पर करंट अकाउंट की सुविधा देने वाला पहला बैंक बना है। और ICICI bank Insta flexi cash नाम से ओवरड्राफ्ट सुविधा शुरू की थी इसने। बाकी अभी हमने पढ़ा भी था कि स्विगी के साथ मिलकर के स्विगी का पहला डिजिटल वॉलेट स्विगी मनी भी लॉन्च किया था आईसीआईसीआई बैंक ने। और यस बैंक ने भी अभी अपना digital wallet mobile application launch किया था युवा पे नाम से। बाकी एचडीएफसी बैंक मैं आपको कई बार बता चुका हूँ। अच्छा, एचडीएफसी बैंक में एचडीएफसी का मतलब क्या होता है? Housing development and finance corporation स्थापना 1994 में हुई थी, मुंबई में हेडक्वार्टर है और इसके एमडी सीईओ हैं आदित्यपुरी। इसका जो टैगलाइन है वो है वी अंडरस्टैंड योर वर्ल्ड. और इस, अभी इसने एक सॉन्ग रिलीज किया था जिसका नाम है हम हार नहीं मानेंगे। सेफ्टी ग्रिड अभियान शुरू किया था, उसके अलावा समर ट्रीट्स अभियान भी शुरू किया था और सीनियर सिटीजन केयर एफडी योजना भी शुरू की थी। उसके अलावा इसके एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर फिर से रीअपॉइंट किया था जिनका नाम है केजाद भरूचा। और किसानों के लिए ई किसान धन एप्लीकेशन भी इन्होंने लॉन्च किया था। तो गाइज ये लीजिए, इस वीडियो के साथ जुलाई मंथ के पहले वाले हफ्ते का पहला वाला पार्ट हमने कवर कर लिया है। लगभग 40 क्वेश्चन हम लोगों ने इसमें कवर किए हैं। तो अब फटाफट से आप Crack EXAM एप्लीकेशन खोलिए, वहां पे आपको क्विज मिलेगी वीकली वाली सेक्शन में और सारी क्विज आप लगाइए और देखिए कितना आप स्कोर कर पा रहे हो, वहां पे आपकी आपको रैंक भी दिखाई देगी। और प्लीज वीडियो को शेयर जरूर कर देना, अगर लाइक नहीं करा है तो अभी देख लीजिए, लाइक कर दीजिए प्लीज इसको जाने से पहले, और शेयर भी कर दीजिएगा। Thank you.